इस दुनिया में अगर कोई बच्चा अपने आप को सबसे ज़्यादा सुरक्षित जगह महसूस करता है तो वो होता है माँ का आंचल। एक बच्चा जब भी रोते बिलखते अपने माँ के गोद में जाता है, उसकी सारी तकलीफ़ें यूं ही ख़त्म हो जाती है। न जाने ऊपर वाले ने एक माँ को ऐसी कौन सी वरदान दिया है कि एक बच्चा जब भी अपने माँ के सामने जाता है या माँ के गोद में जाता है, उसकी सारी तकलीफ़ें यूं ही ख़त्म हो जाती है। कहा यह भी जाता है कि एक माँ अपने बच्चे को सुरक्षा देने के लिए और उसे सुरक्षित रखने के लिए इस दुनिया के बड़े से बड़े पहाड़ से भी टकरा जाती है। लेकिन आज की कहानी में एक ऐसे माँ और एक बच्चे की कहानी सुनाने वाला हूँ जिसे सुनने के बाद शायद आपके भी शरीर के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। नमस्कार, आदाब, मैं हसमुद्दीन और आप देख रहे हैं Safar Crime Tak। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने वाला हूं, दरअसल ये घटना है उत्तर प्रदेश का एक ज़िला पड़ता है बिजनौर, और इसी बिजनौर का एक इलाका पड़ता है लोहारी सराय। बात कर रहा हूँ 2 सितंबर 2022 की। एक महिला जिसका नाम है आफसा ताजीम, जो 2 सितंबर 2022 को नज़दीकी के पुलिस थाने में जाती है और पुलिस थाने में काफ़ी रोते बिलखते और थानेदार से शिकायत करती है और एक कंप्लेन नोट कराती है कि साहब, जब मैं मार्केट से वापस आ रही थी अपने बच्चे को लेकर के कि दो बाइक सवार लड़कों ने आ करके और मेरे बच्चे को छीन लिया और ना जाने कहाँ लेकर के चले गए। मैं उन्हें काफ़ी तलाशने की कोशिश की लेकिन कहीं भी पता नहीं चला उन्हें। पुलिस वालों को लगता है कि शायद ये अपहरण का मामला है, उस महिला के कंप्लेन के आधार पे और मुकदमा दर्ज कर लिया जाता है। महिला जहां पे बताती है वहां पे जा कर के और पुलिस वाले काफ़ी छानबीन करते हैं, उस एरिए में भी काफ़ी छानबीन करते हैं, लेकिन कहीं भी उसका अता पता नहीं चलता है। आफसा ताजीम रो रो करके अपने बच्चे के लिए बुरा हाल कर लेती है और पुलिस वाले जब आफसा ताजीम को इस हालत में देखते हैं वो भी काफ़ी बेचैन हो जाते हैं और कोशिश करते हैं कि कहीं से भी उस बच्चे को जल्द से जल्द ढूंढ करके लाया जाए। पुलिस वाले जब आफसा ताजीम से उसके घर परिवार के बारे में पूछताछ करते हैं तो आफसा ताजीम बताती है कि मैं यहाँ पे अकेले रहती हूँ और मेरे साथ में एक 9 साल की बच्ची है जिसको मैं अपने बच्चे का देखभाल करने, करने के लिए रखी हूँ, और मेरा पति जिसका नाम है मोहम्मद आसिफ, जो सऊदीया में रहते हैं और साल दो साल पे कभी छुट्टी पर घर आया करते हैं। फ़िलहाल अभी वो सऊदीया में हैं और मैं अकेले इस घर में रहती हूँ, इसीलिए अपने बच्चे को देखभाल करने के लिए एक 9 साल की बच्ची को अपने घर में रखी हूँ। पुलिस वाले को समझ में नहीं आता है कि इस महिला से लोगों की आखिर क्या दुश्मनी हो सकती है। कोई भी एंगल ही उन्हें नहीं मिलता है। जहां पे वो महिला बताती है कि जहां से उसके बच्चे को किसी ने किडनैप कर लिया था दो बाइक सवार लड़कों ने, वहां के तमाम आसपास के लोगों से भी पुलिस जब पूछताछ करती है तो लोग भी कहते हैं कि साहब हमने इस तरह का कोई भी नज़ारा नहीं देखा और ना ही किसी बच्चे को लेकर के यहाँ से भागते हुए हमने देखा था। लेकिन आफसा ताजीम की हालत देख करके पुलिस वाले इस मामले को काफ़ी सीरियस में लेते हैं और आखिरकार उस एरिए के तमाम सीसीटीवी फुटेज को खंगालना शुरू कर देते हैं। लेकिन उन सीसीटीवी फोटोज़ में भी पुलिस वालों को कोई भी सबूत नहीं मिलता है।
आखिरकार एक दिन पुलिस वालों ने आफसा ताजीम के घर के बगल में ही एक नाला गुजरता है जिसमें काफ़ी पानी भरा हुआ है और उसी के बगल में एक सीसीटीवी लगा हुआ था। पुलिस वाले जब उस सीसीटीवी फोटोज़ को निकालते हैं तो उसमें देखते हैं कि उस उसके बच्चे को वो नौ साल की बच्ची लेकर के उस नाले के आसपास घूम रही है और वो महिला जिसका नाम आफसा ताजीम है, जो कह रही है कि मेरे बच्चे को किडनैप कर लिया गया, उस बच्ची के साथ वो भी घूम रही है और उसी सीसीटीवी फुटेज में दिख दिख रहा है कि वो नौ साल की बच्ची उस छः महीने के बच्चे को अपने गोद में ले रखी है और अचानक उसे नाले में फेंक देती है। जब पुलिस वाले इस तरह का सीसीटीवी फुटेज देखते हैं, वो काफ़ी हैरान व परेशान हो जाते हैं। वो बिना समय गंवाए ही और आफसा ताजीम को पुलिस कस्टडी में ले लेते हैं और उस सीसीटीवी फुटेज को दिखा करके जब आफसा ताजीम से बातचीत करते हैं तो आफसा ताजीम इस बात को नकारने लगती है। लेकिन जब पुलिस वाले उसके ऊपर काफ़ी फोर्स दे करके और काफ़ी सख्ती से जब पूछताछ करते हैं तो आखिरकार आफसा ताजीम अपनी जुर्म कबूल कर लेती है। लेकिन जब इसकी कहानी बताती है तो वाकई में दोस्तों पुलिस वाले भी हैरान व परेशान हो जाते हैं। आफसा ताजीम बताती है कि उसका शौहर मोहम्मद आसिफ जो सऊदीया में रहता है, साल दो साल पे कभी एक बार एक महीने के लिए छुट्टी आता है और वो अपने घर में रह रह करके बोर हो चुकी थी और उसने अपना टाइम पास करने के लिए एक लड़के से अफेयर कर लिया था। लेकिन उस लड़के से वो इतना काफ़ी अटैच हो चुकी थी, उससे काफ़ी इतना सीरियस हो चुकी थी कि उसके साथ वो अपना अब ज़िंदगी बिताने का इरादा कर लेती है। वो अपने घर से उस अपने आशिक के साथ भागना चाहती है, लेकिन कहीं ना कहीं उसका छः महीने का बच्चा उसके रास्ते का रुकावट बन जा रहा था, जिसकी वजह से उसने एक प्लान तय किया और जो अपने घर में नौ साल की बच्ची को काम पे रखा था, उस बच्ची से ये सारा प्लान बता करके और उसी बच्ची के तहत अपने बच्चे को जिंदे उस नाले में फेंकवा देती है। डेट होता है दो सितंबर 2022 की, ताकि वो अपने आशिक के साथ बेफिक्र होकर के और अपनी ज़िंदगी कहीं पे बसर कर सके। जब पुलिस उस बच्ची से पूछताछ करती है तो बच्ची भी यही सारी बातें बताती है जो आफसा ताजीम बताई थी। बच्ची भी यही कहती है कि मैंने इस काम को करने के लिए इनकार किया था, लेकिन आफसा ताजीम ने उसे बहुत सारे पैसों की लालच दे करके और ये सारा काम करवाई थी। वो बच्ची नौ साल की जो बिल्कुल एक मध्यम और गरीब परिवार के घर से आती है, पैसे के लालच में आ करके और उसने भी ये कदम उठा ले। फिलहाल पुलिस ने आफसा ताजीम के ऊपर मुकदमा दर्ज करके और जेल भेज दिया है और उस नौ साल की बच्ची को भी जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया है। थाने के एसपी परवीन रंजन का कहना है कि हम फिलहाल अभी उसके आशिक की भी तलाश कर रहे हैं जो अभी हमारे पकड़ से बाहर है। हमें शक है कि शायद इस षड्यंत्र में उसके आशिक का भी हाथ होगा, लेकिन फ़िलहाल उसका आशिक फरार है। पुलिस उसे अभी भी तलाशी कर रही है, लेकिन अभी तक वो पकड़ में नहीं आया है। फिलहाल पुलिस ने आफसा ताजीम के ऊपर मुकदमा दर्ज करके और उसे जेल भेज दिया है।
दोस्तों, माँ और बेटे का रिश्ता जो होता है इस दुनिया का सबसे पवित्र रिश्ता होता है। एक माँ अपने बच्चे को थोड़ी सी भी तकलीफ़ में देखती है तो उसके लिए अपनी जान त्याग देती है, लेकिन आज के ये कलयुगी माँ एक ऐसी वारदात कर देती है जिसे सुनने के बाद, जिसे देखने के बाद हर कोई हैरान व परेशान हो जाता है। दोस्तों, इस कहानी को सुनाने का उद्देश्य मुझे किसी को परेशान नहीं करना है, किसी को तकलीफ़ नहीं पहुंचाना, बस आपको बताना है आप जहां भी रहे सुरक्षित रहें और अपनों का ख्याल रखें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।